हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करेंगे Uttar Pradesh police constable re exam 2024 का जो आंसर की है वो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जारी हो गया है। और इसके लिए यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी लिंक आपको चेक करना है, जो भी डिटेल्स आपको चेक करनी है, ये आपको उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फ्रेंड्स video डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉबरास्ता डॉट कॉम पर आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको video डिस्क्रिप्शन में और पिंड कमेंट में दिया गया है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी यहाँ पर आंसर की को चेक करने में, तो कैसे आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं। और इस video को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, share करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो ये लॉगिन सेक्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और registration number and date of birth डालकर आप यहाँ पर साइन इन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर अगर भूल गए हैं तो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर कर सकते हैं, आधार कार्ड या मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होता है, जहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका नाम मिलेगा और इसके बाद यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पर देखिए जो सबसे पहला ऑप्शन है क्वेश्चन ऑब्जेक्शन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये आंसर की कैसे है, तो आप कैसे इसका मिलान कर सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन ऑब्जेक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप लॉगिन करते हैं तो उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर शो करता है और उसके बाद क्वेश्चन बुकलेट नंबर आपसे मांगता है। अगर क्वेश्चन बुकलेट नंबर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर साइन इन नहीं कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो उस पर भी आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर मिल जाएगा या फ्रेंड्स आपका जो ओ एम आर शीट है उस पर भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। दोनों में से किसी भी एक कंडीशन में आपको जो है क्वेश्चन बुकलेट नंबर जो भी आपको दोनों में से जहां पर भी मिलता है वो डालकर आप यहां पर साइन इन कर सकते हैं। पर अगर आपके पास ये नहीं है तो अभी कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये ऑब्जेक्शन के लिए आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है और जब आप ऑब्जेक्शन के लिए रिक्वायर्ड करते हैं तो आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर शो करना ही होगा कि आपकी क्वेश्चन बुकलेट नंबर ये है और इसमें इस क्वेश्चन में ये प्रॉब्लम है जिसको आप यहाँ पर सही करना चाहते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है यहाँ पर, इसलिए इनसे मांगा गया है। तो यहाँ पर ये डालने के बाद, इस कैप्चा कोड को डालने के बाद ही आप यहाँ पर साइन इन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस देखिए आपके सामने यहाँ पर ओपन होता है। अब देखिए सभी कैंडिडेट को यहाँ पर जो ऑप्शन है आपके ऑब्जेक्शन का वो नहीं मिल रहा। ये इसलिए नहीं मिल रहा फ्रेंड्स क्योंकि अगर आप इसकी नोटिस को चेक करेंगे तो नोटिस में यहाँ पर कहा गया है जो एग्जाम 23, 24, 25 अगस्त और 30, 31 अगस्त को हुए थे, इनके लिए जो ऑब्जेक्शन करने की डेट है वो अलग अलग है। जैसे 23/8/2024 को जिनका भी एग्जाम हुआ था इनके लिए 11/9/2024 को लिंक एक्टिवेट हुआ है। जिन्होंने 24/8/2024 को आपका एग्जाम दिया है उनके लिए 12 सितंबर को उनका लिंक एक्टिवेट होगा। 25 आठ 2024 को जिन्होंने एग्जाम दिया है उनके लिए 13 नौ 2024 को लिंक एक्टिवेट होगा। अगर आपने 30 को दिया है एग्जाम तो 14 सितंबर को आपका लिंक एक्टिवेट होगा और 31 अगस्त वाले कैंडिडेट के लिए 15 सितंबर को लिंक एक्टिवेट होगा। मतलब जो ऑब्जेक्शन वाला लिंक है वो आपका तभी शो करेगा। तो आपकी जो एग्जाम डेट है वो आप चेक कर लें। अगर आपने 23 को दिया है तो आप उस कंडीशन में लॉगिन करके आप फ्रेंड्स यहाँ पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं।
मार्केट को क्या हो गया?
पर अगर आपने यहाँ पर 24 को, 25 को या 30 को या 31 को अपना एग्जाम दिया है तो आप 12, 13, 14 और 15 को ही आप अपना जो है लॉगिन करके ऑब्जेक्शन दे सकते हैं।
मार्केट तो
इसके बाद फ्रेंड्स आप इस पोर्टल पर आते हैं, जब ऑब्जेक्शन वाला पोर्टल है तो यहाँ पर देखिए आपको क्वेश्चन नंबर दिया गया है।
मार्केट में गिरावट
जैसे पहला क्वेश्चन है किसी एक में ही आस्था रखने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। तो इसके लिए फ्रेंड्स जो की आंसर है वो है ए, मतलब अनन्य। ऐसे ही फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर दो के लिए भी ए ही है, तीन के लिए ए है, चौथे के लिए भी ए है, पांचवे के लिए डी है। अभी क्वेश्चन अलग अलग हो सकते हैं आपके, क्योंकि बुकलेट नंबर आपको देखना है, या फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसका मिलान कर सकते हैं और उसके बाद अपने आंसर की को आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं।
मार्केट को क्या हो गया?
अगर आप चाहते हैं कि ये जो क्वेश्चन पेपर है इसका पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करूं, जो ये आंसर की आपको यहाँ पर दी गई है, तो फ्रेंड्स आप हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स टेलीग्राम ग्रुप आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक जॉब रास्ता डॉट कॉम पर मिल जाएगा, या हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मैं जल्दी ही इसका जो पीडीएफ है जो आपके सामने यहाँ पर है ये आपको प्रोवाइड कर दूंगा।
तो
तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी ये अपडेट है, जो भी फ्रेंड्स आंसर की है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, अपनी ओएमआर शीट से मिलान कर सकते हैं, और अगर आप कोई ऑब्जेक्शन देना चाहें तो वो ऑब्जेक्शन भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके लिए मल्टीपल आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, जिनका एग्जाम 23 को हुआ है उनका ही लिंक एक्टिवेट है।
मार्केट को क्या हो गया?
अगर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो बुकलेट नंबर है वो खो गया है तो फ्रेंड्स आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। पर अगर आपके पास ओएमआर शीट या क्वेश्चन पेपर में से दोनों में से कोई भी एक अवेलेबल है तो उस पर ये जानकारी अवेलेबल होती है, वहाँ से आप इसे ले सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं।
मार्केट तो बहुत बड़ा गिरावट आई है।
तो ये फ्रेंड्स जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये video अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.